ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक सुवागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आठ अपरेल सौंबार के रासी फल के बारे में की हा दिन तो लारासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैन दोला राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके उच्छ इस्तर के अधिकारी से संबंध बहतर होने से अच्छी पोजिशन प्राप्त होनी की संभवना बन सकती हैं अच्छा सफलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तो साती सात आपको आज कुछ नए अवसरों की प्राप्ती होगी और उन अवसरों को अपने पक्छ में मोडने के लिए आपके पास पूरी उर्जा और सेन सकती भी होगी आप आज जिस भी किसी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफल ता मिलेगी और सुचारो रूप से आज आपके सभी कार रहे आसानी से बनते चले जाएंगे जिससे आपकी आर्थिक इस्तितियां बहतर होने की संभवना पाई जाती है आज आर्थिक लाब के लिए किया गया प्रियास सफल हो सकता है साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्षा आपको सहयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों आज भविच्षे के लिए योजनाएं आप बना सकते हैं जो आगे चलकर आपके लिए काफी सुब फल दायक रहेंगी सत्ता से जोड़े लोगों के साथ अच्छे संबंद बन सकते हैं धार्मिक और अध्यात्मिक कारों में रूच लें आपके लिए फाइदेबंद रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जबके लिए क्या नेगटिव रह सकता हैं दोस्तों आज गाड़ी और घर की प्राप्ती के लिए किया गया प्रियास में बादाएं उत्पन हो सकती हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो केरियर को लेकर उतार चड़ाव की इस्टितियां आज आपको देखने को मिल सकती हैं परंतू परियास करने से अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभवना आज पाई जाती हैं दोस्तों साति सात आपको अपने परिवारिक शुकों में आज कुछ कमी देखने को तो मिलेगी ही साति सात इन सबी समस्याओं के कारण आपका मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है, जिसका विपरीत असर आपकी सेयत पर पड़ेगा। आज सत्रू अंद्रूनी समस्या भी हो सकता है, किसी तरह का कोई विवाद चल रहा है, तो सावधान रहने की आज आवा सकता है। यदि किसी तरह का कोई कोट मुकदवा या प्रॉपर्टी से संबंदित कोई विवाद हैं, तो ज़्यादा प्रियास ना करें। अन्यता इस्तितियां विपरीत दिसा में हो सकती हैं। दोस्तो साथ साथ चिंता या तनाव से आप बचें, इस समय ऐसी कोई घटना होगी जिन से निवट पाना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। नकारात्मक विचारों से बचें, अन्यता परिवार में कलह होने की संभावना रहेगी। अधिक परिश्रम से शाररिक और मानसिक रूप से ठकान का अनुबब आज आप करेंगे। इसका आसर रिस्तों पर पड़ सकता है। थोड़ा साथधान रहें। दोस्तों बात कर लेते हैं जबकि लव लाइफ कैसी रहनी वाली हैं। दोस्तों आज के दिन आप लोग अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे। यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो इस समय उन्हें प्रपोज कर सकते हैं। इसके लिए इस्तिती आपके लिए काफी अनुकूल है। परंतु यह काम आपको जल्द ही कर लेना चाहिए। प्रेमी प्रेमिका के आपसी संबंद आज मदुर होने की संभवना पाई जाती है साती सास दोस्तो प्यार महबत के मामले में दवाब बनाने की कोशिस ना करें। यदि इस समय आप दोनों के बीच किसी तरह का विवाद हैं तो उसे सुल जाने की कोशिस करें। यदि नई रिलेशनसिप हैं तो उसमें कोई भी जल्दबाजी में फैसला ना करें आपके लि लेकिन कटिन परिश्रम से क्यारों में सफलता मिलेगी और धनलाब की काफी अच्छी इस्तिती रहेगी। कर चेत्र में काम के अधिकता रहने से शारारिक और मानसिक रूप से ठकान का अनुभव आज आप कर सकते हैं। कोट का चैरी से संबंदित आपको कोई अच्छी खुस अच्छी इस्तिती को मजबूत बनाने में काफी महतपूर सावित होगा। और आप परिवारिक संपत्ती प्राप्त कर पाने में भी आज सफल हो सकते हैं। जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा। दोस्तों बात कर लेते हैं जब का स्वास्त कैसा रहने वाला आज आपको अपने खानपान पर विशेश रूफ से ध्यान देने की जरुत बनी हुई रहेगी। आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आपको अपने स्वास्त में लापरवाही नहीं करनी। आज आपको अपनी सिहत के मामलों में मिले जुले परिणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे दोस्तो मद्ध्यान के बाद आज आपका स्वास्त बिगड सकता है वहां चलाते समय शावधानी बरते दोस्तो अपने भोजन सामग्री पर आप विशेश रूप से ध्यान दें और समय निकाल कर अपने लिए प्रते दिन नियमित रूप से एक्सरसाइज करें ताकि आप श्वैम को चुस्त दुरुस्त बनाए रख पाने में सफल हो इसने दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश रुपाई क्या हैं दोस्त साथ भगवान शिव के मंत्र ओम नमस्षिवाय मंत्र का मनी मन एक सो आट बार जाप अवश्य करें और अपनी मनों काम नए मांगें जै दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान शिव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीव का नियों कंत करेंगे और आपकी समस्त मनों कामने भगवान शिव के आशिरवास से अवस्य ही पूर्ण होंगी और आपके सभी कारने महुत यासानी से बंते चले जाएंगे दोस्तो भगवान भोलेनात का अशिरवात आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स वोक्स म जै बोलेना तवस्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद